नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Real Tutorial चैनल पे। मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त रामजो शर्मा। आज के इस Tutorial सीरीज में हम सीखेंगे कैसे हम GIMP का यूज करके 2D आर्ट क्रिएट कर सकते हैं या फिर फोटो एडिटिंग वगैरह कर सकते हैं। अगर आप GIMP से परिचित नहीं हो तो मैं आपको बता दूं, GIMP एक फ्री सॉफ्टवेयर है जिसे आप Windows, मैक, लिनक्स इन सभी ऑपरेटिंग सिस्टम पे ईजिली और फ्री में इंस्टॉल कर सकते हो। ये बिल्कुल Adobe Photoshop की तरह काम करता है और इसके ढेर सारे फीचर्स जो है वो बिल्कुल फ्री है। अगर आप भी Adobe Photoshop के लिए एक अल्टरनेट टूल ढूंढ रहे हो तो मैं आपको बताऊं GIMP एक बहुत ही बेहतरीन टूल है आपके लिए। इसके ढेर सारे फीचर्स फ्री है क्योंकि ये एक ओपन-सोर्स सॉफ्टवेयर है। अब ओपन सोर्स जो सॉफ्टवेयर होते हैं वो हमेशा के लिए फ्री होते हैं, इनमें जो भी फीचर्स आते हैं वो सारे आप फ्री में यूज कर सकते हो। इस Tutorial सीरीज में हम GIMP को बेसिक लेवल से सीखेंगे, इसे इंस्टॉल कैसे करना है, इसके टूल्स कौन-कौन से होते हैं, इसमें कैसे नए प्रोजेक्ट बनाते हैं, उन प्रोजेक्ट को कैसे मैनेज किया जाता है, इसमें अलग-अलग फॉर्मेट के इमेजेस पे हम काम कैसे करते हैं, उन्हें काम करने के बाद उन्हें एक्सपोर्ट कैसा करते हैं, ये सारी चीजें हम क्या करेंगे इसी सीरीज में सीखने वाले हैं। मैं डेली अक्सर GIMP का यूज करता हूँ मेरे फोटो को रिसाइज करने के लिए, यानी छोटे-मोटे जो बड़े एडिट्स होते हैं उनके लिए मैं GIMP का यूज करता हूँ। अगर आप भी आपके फोटो में कुछ बेसिक एडिट्स करना चाहते हैं, फोटो में टचअप लाना चाहते हैं, किसी फोटो से पर्टिकुलर पार्ट को रिमूव करना चाहते हैं या फिर दो अलग-अलग फोटो को मर्ज करके एक बनाना चाहते हैं तो GIMP आपके लिए एक परफेक्ट प्लेटफॉर्म है। इसके अलावा अगर आप वेब पे काम करते हैं जहां पे आपको एड्स के बैनर लगाने होते हैं तो भी GIMP आपकी बहुत ही अच्छे तरीके से मदद कर सकता है। तो कुल मिला के मैं कहूँ तो GIMP एक बहुत अच्छा टूल है जिसका आप डेली लाइफ में यूज कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला वीडियो यानी पहला चैप्टर जो है GIMP के ऊपर कि यहाँ पे हम GIMP को कैसे इंस्टॉल करना है वो सीखने वाले हैं। तो मैं आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, चलेंगे सीधा हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पे और देखते हैं कि GIMP को हम कैसे Windows में फ्री में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इसका जो प्रोसीजर है वो सभी के लिए सेम है। तो अगर आप मैक यूज़ कर रहे हो या फिर लिनक्स यूज़ कर रहे हो तो वहाँ पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप सेम स्टेप्स को फॉलो करके GIMP को यूज़ कर सकते हो, GIMP को इंस्टॉल कर सकते हो आपके सिस्टम पे। तो चलिए सिस्टम पे चलता हूँ और आपको दिखाता हूँ कैसे आप GIMP को इंस्टॉल कर सकते हो। सो गाइज आप देख सकते हो कि मैं आ गया हूँ मेरे कंप्यूटर के स्क्रीन पे और यहाँ पे आपको मेरा क्रोम ब्राउजर दिख रहा है। ओके, तो GIMP को इंस्टॉल करने के लिए बेसिकली दो तरीके हैं, दोनों तरीके मैं आपको यहाँ पे एक साथ करके शेयर करने वाला हूँ। ओके, सबसे पहले तरीका है कि आप डायरेक्ट इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से जाके इसे डाउनलोड करके वहाँ से इंस्टॉल कर सकते हो, या फिर अगर आप Windows 10 या फिर Windows 11 यूज़ कर रहे हो तो वहाँ पे आपको माइक्रोसॉफ्ट स्टोर का ऑप्शन मिल जाता है। वो स्टोर में भी आप क्या कर सकते हो, इस तरह जाके वहाँ पे क्या करेंगे, आपको सिंपली GIMP सर्च करना है और एंटर प्रेस करना है। ये क्या करेगा, GIMP का जो सेटअप फाइल है वो आपको सामने लेके आ जाएगा। यहाँ पे आप इसे क्या कर सकते हो, इंस्टॉल कर सकते हो। देखिए ये वाला ऑप्शन है, तो यहाँ पे जो दिख रहा है यहाँ से भी आप क्या कर सकते हो, GIMP को इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ से भी आप GIMP को इंस्टॉल कर सकते हो या फिर आप सिंपल ब्राउजर से भी इंस्टॉल कर सकते हो। तो मैं क्या करूंगा, आपको ब्राउजर से कैसे इंस्टॉल करना है वो मेथड आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली इंस्टॉल पे क्लिक करना है, इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने पर देखिए आपके सामने उसका पूरा इन्फॉर्मेशन आ जाता है। ओके, आपको क्या करना है, सिंपली इंस्टॉल पे क्लिक करना है और ये क्या होगा, इंस्टॉलेशन इसका स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे ब्राउजर से आपको बता रहा हूँ क्योंकि हो सकता है कि आपके पास शायद Windows 10 11 ना हो तो वहाँ पे आप GIMP कैसे यूज करेंगे। आपको क्या करना है, सिंपली गूगल में जाके GIMP को सर्च करना है। ओके, आपको GIMP जैसी सर्च करेंगे आपके सामने ये पहली ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी और ये वेबसाइट होगी कुछ इस तरीके से www.gimp.org। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आप चाहते तो नोट कर लीजिए, मैं इसे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, जहां से आप क्या कर सकते हो कि इसकी जो ओरिजिनल सेटअप है उसे डाउनलोड कर सकते हो। ओके, आप कहीं भी दूसरे प्लेटफॉर्म से डाउनलोड मत कीजिए, हो सकता है कुछ स्पैम हो या फिर फिशिंग हो। हम क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे और जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे ये क्या करेगा, हमें GIMP की ऑफिशियल वेबसाइट पे ले आएगा। और यहाँ पे देखिए हम GIMP की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गए हैं। अब यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हम क्या करेंगे, यहाँ जो डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा है हम यहाँ पे भी जा सकते हैं। ओके, यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कीजिए। अब जैसे हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे देखिए हमारे सामने नीचे ऑप्शन आ जाएंगे। ओके, डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं, माइक्रोसॉफ्ट से कर सकते हैं जो स्टोर मैंने बताया आपको, और यहाँ पे क्या बिट टोरेंट के जरिए भी हम कर सकते हैं। हम क्या करेंगे, डायरेक्ट डाउनलोड करेंगे। और अगर आपके पास Windows का ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे देखिए आपको एक ऑप्शन देखने मिलेगा, so downloads for G N U Linux, Mac O S, Microsoft Windows and all. तो आप ऑल पे क्लिक करके यहाँ पे जो उसके सेटअप फाइल है अलग-अलग ऑपरेटिंग सिस्टम के अकॉर्डिंग उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है, एक मैसेज दिखा रहा है कि we think your O S is Microsoft Windows. तो बेसिकली क्या करता है, आपके ब्राउजर से ही डिटेक्ट कर लेता है कि आप कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम यूज कर रहे हो, उसी के अकॉर्डिंग क्या करेगा आपको सेटअप सजेस्ट करता है। तो हम Windows यूज कर रहे थे, तो इसने क्या किया, Windows को ही क्या कर लिया, डिटेक्ट कर लिया और मुझे यहाँ पे एक ऑप्शन दे रहा है। हम क्या करेंगे, इसको डायरेक्टली डाउनलोड करेंगे। सिंपली इस पर क्लिक कीजिए और देखिए आपका जो सेटअप है यहाँ पे डाउनलोड में स्टार्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे डाउनलोड में मेरा स्टार्ट हो चुका है, GIMP का सेटअप डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। हार्डली तीन से चार सौ एमबी के आसपास की इसकी सेटअप फाइल होती है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे वेट करेंगे जब तक पूरी तरह से डाउनलोड नहीं हो जाता। सो गाइज यहाँ पे देखिए हमारा सेटअप डाउनलोड हो चुका है। हम क्या कर सकते हैं, इसे फोल्डर में भी ओपन कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट इस पर क्लिक कर सकते हैं। तो मैं क्या कर रहा हूँ, डायरेक्ट इस पर क्लिक कर रहा हूँ। आप क्या कर सकते हैं, फोल्डर में भी जाके इस पर डबल क्लिक कर सकते हैं। मैं डायरेक्ट इस पर क्लिक कर रहा हूँ। अब देखिए यहाँ पे मेरे सामने एक पॉपअप आ गया। ओके, यहाँ पे मुझे क्या करना है, select for all user recommended. Okay, मैंने इस पर क्लिक कर दिया। अब देखिए मेरे सामने ये इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। मैं येस एंड नेक्स्ट नेक्स्ट करता रहूँगा। मुझे इंग्लिश लैंग्वेज ही लेना है। अगर आप कोई दूसरा लैंग्वेज चूज़ करना चाहते हो तो यहाँ पे जाके आप लैंग्वेज को चेंज कर सकते हैं। फिलहाल मैं इंग्लिश को ही लूँगा। ओके, मैंने इंग्लिश लैंग्वेज सेट करके रखा है। ओके कर रहा हूँ, इंस्टॉल। ओके, और ये इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। तो हम थोड़ा वेट करेंगे जब तक ये पूरी तरह से इंस्टॉल नहीं हो जाता। मैं इसे फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ ताकि हमारा टाइम थोड़ा सेव हो जाए। सो गाइस आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो सेटअप था इंस्टॉलेशन का पूरा कंप्लीट हो चुका है। मैं सिंपली यहाँ पे फिनिश पे क्लिक करूँगा। फिनिश पे क्लिक करते ही क्या होगा, मेरा जो इंस्टॉलेशन वो हो चुका है। अब यहाँ पे देखिए डेस्कटॉप पे आपको आइकॉन देखने मिल जाएगा यहाँ पे GIMP का। ओके, उसी तरीके से क्या है, आप स्टार्ट में भी जाके सर्च करेंगे GIMP तो वहाँ पे भी आपको GIMP जो सॉफ्टवेयर है वो दिख जाएगा। ओके, देखिए यहाँ पे GIMP मेरा इंस्टॉल हो चुका है। मैं सिंपली इसे ओपन कर रहा हूँ। ओके, तो आप देख सकते हो कि GIMP सॉफ्टवेयर यहाँ पे ओपन हो रहा है मेरे सिस्टम पे। ओके, और ये यहाँ पे लोड हो रहा है और ये थोड़े ही टाइम में ओपन हो जाएगा। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो GIMP सॉफ्टवेयर वो ओपन हो चुका है और इसे मैं क्या करता हूँ, मैक्सिमाइज कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए आपको ऊपर कुछ मेन्यू के ऑप्शन दिख जाएंगे। यहाँ पे आपको फाइल, एडिट, सेलेक्ट के ऑप्शन दिखेंगे। राइट हैंड साइड पे देखिए आपको यहाँ पे लेयर्स के ऑप्शंस मिल जाते हैं और लेफ्ट हैंड साइड पे आपको यहाँ पे क्या मिल जाते हैं, टूल्स मिल जाते हैं और उनके कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं।
तो हम क्या करेंगे, जो हमारा अगला पार्ट है जहाँ पे हम इसके इंटरफेस को समझेंगे और साथ ही इसके टूल्स के अलग-अलग ऑप्शन को भी समझेंगे। तो आज के पार्ट में बस इतना ही। मैं मिलता हूँ आपसे सीरीज़ के सेकंड पार्ट में। तब तक के लिए take care, see you soon.